हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे Calpol Drops के बारे में। Calpol Drops के फ़ायदे क्या होते हैं, किस तरह से इनको इस्तेमाल करना चाहिए, कितने देर देर में इसका रिज़ल्ट मिलता है और इसकी प्राइस क्या है, इसका कंपोजिशन क्या है, इन्हीं बातों पे चर्चा करेंगे इस वीडियो में। उसके लिए आप इस वीडियो को ज़रूर शुरू से अंत तक देखें। दोस्तों, Calpol ड्रॉप कुछ इस तरह के कागज़ के कॉटन बॉक्स में आता है, जिसमें आपको 15 एमएल दवा देखने को मिलती है, जिसे बनाती है जीएसके फार्मा, जो कि काफ़ी अच्छी और जानी मानी कंपनी है। Calpol ड्रॉप ख़ास तौर से पेडियाट्रिक यूज़ ओनली होता है और ये एक एनाल्जेसिक और एंड एंटीपायरेटिक होता है। दोस्तों, इसके मेन कंटेंट यानी कि इसके फार्मूले पे नज़र डालें तो इसमें आपको देखने को मिलता है जो कि इसमें आपको एक एम एल में 100 एम जी पैरासीटामॉल देखने को मिलता है। दोस्तों, इसकी प्राइस की बात करें तो ये सिर्फ आपको सत्ताईस रुपये में मिल जाता है। बात करें दोस्तों Calpol ड्रॉप के फ़ायदे के बारे में तो दोस्तों इसके पैक पे मेंशन किया गया है एनाल्जेसिक यानी कि दर्द निवारक एंड एंटीपायरेटिक यानी कि बुखार की समस्या को भी दूर करता है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल जो है नवजात बच्चों से लेकर पाँच महीने के बच्चों में किया जाता है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल जो है अगर किसी बच्चे के आ, बच्चे को चोट लग जाती है या कहीं सूजन हो जाता है या बच्चा कहीं गिर जाता है, बेड पर से नीचे गिर जाता है या बच्चा को कोई फोड़ा फुंसी हुआ हो, तो उन कंडीशन में इस Calpol ड्रॉप को दिया जाता है। इसके देने से बच्चों को जो जिस जगह पे चोट लगती है वहाँ पे दर्द होने लगता है, तो ये दर्द को सही कर देता है। साथ ही अगर दर्द वाली जगह पे सूजन की शिकायत है हल्की फुल्की, तो सूजन को भी कम कर देता है। और अगर बच्चे को फोड़े फुंसी हैं तो उसे भी सुखाने में ये काफ़ी मदद करता है और दर्द से भी छुटकारा दिला देता है। ये तो हुआ एनाल्जेसिक के बारे में। अब बात करते हैं एंटीपायरेटिक यानी कि ये बुखार निवारक भी है। यानी कि अगर किसी बच्चे को बहुत तेज़ बुखार हो जाता है, यानी कि टेम्परेचर जो है सौ से ऊपर रहता है, एक सौ दो, एक सौ तीन या फिर एक सौ चार, उन कंडीशन में इस Calpol ड्रॉप को दिया जाता है। इसके देने से जो है टेम्परेचर धीरे धीरे करके डाउन होने लगता है और जो बुखार होने की जो वजह होती है बच्चों के बॉडी में कुछ रसायन जो हैं वो एक्टिवेट हो जाते हैं, यानी कि उनका स्राव होने लगता है, जिसके वजह से शरीर का हीट हो जाना और पूरे शरीर में दर्द जैसी समस्या देखी जाती है। तो उसमें ये पैरासीटामॉल जो ड्रॉप है ये उस रसायन को ब्लॉक कर देता है और उन्हें दर्द और फीवर और हीट, शरीर की हीटिंग यानी कि शरीर की गर्माहट को कम कर देता है, यानी कि इस तरह करके ये कालपॉल ड्रॉप काम करता है। दोस्तों, कई बार बच्चों को कुछ टीकाकरण होते हैं, यानी कि वैक्सीनेशन होता है, उनमें भी आ, कुछ वैक्सीन लगाने के बाद जो है, जैसे कि पेंटावैक वगैरह आते हैं जिसमें तीन या चार इंजेक्शन होता है, उस इंजेक्शन को लगाने के बाद बच्चों को आ, ये होता है कि उन्हें फीवर आ जाता है। चौबीस से लेकर छत्तीस घंटे जो है, चौबीस घंटे जो है बच्चों को दर्द की सामना करना पड़ता है, यानी जिस जगह पे वैक्सीन लगता है वहाँ पे सूजन हो जाती है, वहाँ की स्किन लाल हो जाती है और वहाँ काफ़ी दर्द होता है। साथ ही दर्द के साथ साथ उनके बॉडी में फीवर भी आ जाता है। यानी कि जिन बच्चों को वैक्सीनेशन होता है, टीकाकरण होता है, उन तरह के बच्चों को भी बुखार ना आए और शरीर में दर्द ना हो तो उन कंडीशन में भी कालपाल ड्रॉप का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इसे देना कैसे है? इसे जो है नवजात बच्चों में छः बूंद दिन भर में तीन बार दिया जाता है। यहीं बच्चा अगर दो तीन महीने का है तो उसे आठ बूंद दिन भर में तीन बार दिया जाता है। वहीं बच्चा अगर पाँच महीने का है तो उसे दस बूंद दिन भर में तीन बार दिया जाता है। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो दोस्तों, इसका कुछ खास साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन एक एलोपैथिक ड्रग है, साथ ही पैरासीटामॉल है। बहुत से बच्चों में इसके रिएक्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि स्किन पे चकत्ते उभर आना, स्किन पे स्वेलिंग हो जाना, इस तरह के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो कि सभी बच्चों को नहीं होता। तो ये था दोस्तों कालपाल ड्रॉप के बारे में डिटेल रिव्यू। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें।